जब तक जीना तब तक सीखना, क्योंकि अनुभव ही जीवन का सबसे बड़ा शिक्षक है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 3 अक्टूबर और देखेंगे आज के सारे current affairs, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो आप ये पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में क्वेश्चन पूछोगे उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। इस वीडियो की Pdf फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। इसके साथ साथ दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ और आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ, उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे current affairs की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में 5 बजे current affairs की वीडियोज़ मिलती रहे। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज का current affairs. बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, भौतिकी में नोबेल पुरस्कार 2018 के विजेता कौन है? तो भौतिकी में नोबेल प्राइज़ मिला है दोस्तों Arthur Ashkin, Gerard Mourou, Donna Strickland, यानी इन ये सभी वैज्ञानिकों को मिला है। आपको बता दें कि Royal Swedish Academy of Sciences ने लेज़र भौतिकी के क्षेत्र में ग्राउंड ब्रेकिंग आविष्कारों के लिए आर्थर आस्किन, गेरार्ड मोइरो और डोना स्ट्रिकलैंड को भौतिकी में 2018 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित करने का निर्णय लिया गया है, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे नोबेल प्राइज़ के बारे में आपको बता देते हैं। हालांकि नोबेल प्राइज़ के बारे में आपको कल सारे डिटेल में बता दें, लेकिन आप फिर से एक बार रिवीजन कर देता हूँ ताकि आपको चीज़ें याद हो जाएँ, स्टोर हो जाएँ। देखिए, नोबेल पुरस्कार की स्थापना किया था अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल ने, जो कि स्टॉकहोम स्वीडन के हैं, और 10 दिसंबर को नोबेल फाउंडेशन द्वारा वितरित किए जाते हैं, लेकिन अनाउंसमेंट पहले हो जाते हैं। आपको बता दें कि 1901 से नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी। ये क्वेश्चन पूछा था कि नोबेल पुरस्कार की शुरुआत स्टार्ट कब हुआ था? 1901 से। भौतिक शास्त्र, रसायन विज्ञान, चिकित्सा, साहित्य और शांति, 5 विषयों में जो उत्कृष्ट योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, 1969 में अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार भी जो है तो शुरुआत किए गए थे। तब से जो तो 6 क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं 1969 के बाद, ठीक है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि प्रथम भारतीय कौन थे, नोबेल पुरस्कार विजेता प्रथम भारतीय कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर जी थे। उनकी पुस्तक गीतांजलि के लिए मिला था साहित्य का नोबेल, ठीक है, लिटरेचर का नोबेल मिला था। और इससे पहले 2014 में कैलाश सत्यार्थी को जो है तो मिला था भारत में 2014 में शांति का नोबेल पुरस्कार, बाल अधिकारों को प्रोत्साहित करने के लिए उनका जो एक आंदोलन था बचपन बचाओ आंदोलन, 1980 में शुरुआत किया था इन्होंने, ठीक है, 1980 में कैलाश सत्यार्थी को मिला था नोबेल पीस, शांति का नोबेल, ठीक है। मलाला यूसुफजई के साथ मिला संयुक्त रूप से, और ये विदिशा के हैं, मध्य प्रदेश के हैं निवासी कैलाश सत्यार्थी जी। तो भौतिकी में नोबेल पुरस्कार 2018 के विजेता कौन है? Arthur Ashkin, Gerard Mourou, Donna Strickland, ठीक है। ये फैक्ट आपको बहुत याद रखना है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं, आप वीडियो लास्ट तक देखिए। वीडियो अच्छा लगा करे तो लाइक करके मोटिवेशन जरूर दोस्तों मोटिवेट किया करिए, सपोर्ट किया करिए। आपका एक मोटिवेट ही, एक लाइक ही हमें मोटिवेट करता है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करिए, ठीक है। टारगेट है 15,000 लाइक्स का, तो टारगेट आप लोग पूरा नहीं कर रहे हैं, ठीक है, टारगेट जरूर पूरा किया करिए। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग अधिकारी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग अधिकारी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है रंगाचारी श्रीधरन को। ठीक है, ऑप्शन बी राइट है। आपको बता दें केंद्र ने पूर्व आईएएस ऑफिसर रंगाचार्य श्रीधरन को राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्ट अथॉरिटी यानी नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। ऐसी संस्था जो लेखा परीक्षा पेशे के लिए एक स्वतंत्र नियामक के रूप में कार्य करती है। आपको बता दें श्रीधरन है कर्नाटक कैडर के 1983 बैच के सेवानिवृत्त आईएएस ऑफिसर हैं। कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने 1980 बैच के सेवानिवृत्त भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा सेवा अधिकारी तो प्रसेनजीत मुखर्जी की एनएफआरई में पूर्णकालिक सदस्य के रूप में नियुक्ति को भी मंजूरी दे दी है। अब यहाँ पर आपको बता दें कि लेखा परीक्षा पेशे के लिए एनएफआरए की जो एक स्वतंत्र नियामक के रूप में स्थापित करने का निर्णय कंपनी अधिनियम 2013 द्वारा किए गए परिवर्तनों के अनुरूप है। तो राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग अधिकारी यानी नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? रंगाचार्य श्रीधरन को। यहाँ पे अगर बात करें रजनीश कुमार की, तो रजनीश कुमार जी वर्तमान में एसबीआई के एसबीआई के चेयरमैन है। ठीक है, कौन है? रजनीश कुमार। एसबीआई के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो भारतीय स्टेट बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? 1 जुलाई 1955 को, लेकिन 1921 में तीन प्रेसिडेंसी बैंकों, bank of Bengal, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास मिलाकर इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी और इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था 1 जुलाई 1955 को। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? स्टेट बैंक का एसबीआई का मुंबई में है। ठीक है, एसबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई में। ठीक है, तो राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग अधिकारी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? रजनीश कुमार को। बात करें, सॉरी, रंगाचार्य श्रीधरन को। अगर बात करें हसमुख अधिया की, तो वर्तमान में वित्त सचिव हैं, फाइनेंस सेक्रेटरी हैं। उर्जित पटेल जी वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं। आरबीआई की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को और इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, 1949 में 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था। आरबीआई के जो प्रथम गवर्नर थे दोस्तों वो थे सर ओसबॉर्न स्मिथ। ठीक है, और आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई में, वर्तमान गवर्नर है आरबीआई के उर्जित पटेल। तो ये इसका, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B Rangachari Sridharan. Question number third है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्य अर्थशास्त्री किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया है गीता गोपीनाथन को। ठीक है, गीता गोपीनाथन को। आपको बता दें कि भारत में जन्मी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर गीता गोपीनाथ को आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के प्रबंध निदेशक क्रिस्टीन लेगार्ड द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया है। आपको बता दें सुश्री गोपीनाथ ने मॉरिस का स्थान लिया है। सुश्री गोपीनाथ वर्तमान में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी इंटरनेशनल स्टडीज में इकोनॉमिक्स के जो तो प्रोफेसर के रूप में कार्यरत हैं और ये छियालीस वर्षीय गोपीनाथ केरल के मुख्यमंत्री के आर्थिक सलाहकार भी हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर बात करें आईएमएफ की दोस्तों, आईएमएफ का फुल फॉर्म क्या है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसकी स्थापना कब हुई थी आईएमएफ की? आईएमएफ की स्थापना हुई थी सत्ताईस दिसंबर 1945 को। ठीक है, 1945 में स्थापना हुई थी। और आईएमएफ का हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी यूएसए में, अमेरिका में। आपको बता दें सदस्य देशों के विदेशी विनिमय में सुविधा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं भुगतान को प्रोत्साहन तथा सदस्य देशों की आर्थिक उन्नति में मदद के लिए अंतर्राष्ट्रीय तंत्र को मजबूती यह प्रदान करता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। ठीक है, तो आईएमएफ की मुख्य अर्थशास्त्री किसे नियुक्त किया गया है? नियुक्त किया गया गीता गोपीनाथ को। अगर बात करें क्रिस्टीन लेगार्ड की दोस्तों, क्रिस्टीन लेगार्ड जो है ये आईएमएफ की वर्तमान प्रबंध निदेशक हैं। ठीक है, और एक अगर बात करें यहाँ पे जिम योंग किम की दोस्तों, तो जिम योंग किम वर्तमान में ये वर्ल्ड बैंक के प्रबंध निदेशक है। ठीक है, वर्ल्ड बैंक के चेयरमैन है। तो ये भी फैक्ट आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ठीक है, और दोस्तों तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्य अर्थशास्त्री किससे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गीता गोपीनाथ को। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, केंद्रीय सूचना आयोग द्वारा किस संस्था को आरटीआई अधिनियम के अंतर्गत लाया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बीसीसीआई को। अभी बीसीसीआई आपको बता दें board of control for cricket in India. ठीक है, बीसीसीआई इसकी स्थापना हुई थी 1928 में। बीसीसीआई की स्थापना कब हुई थी? 1928 में। और इसके जो वर्तमान बीसीसीआई के मुख्य कोच हैं रवि शास्त्री जी हैं। बीसीसीआई के वर्तमान प्रेसिडेंट हैं सी के खन्ना जी, सी के खन्ना। ठीक है, और अगर बात करें यहाँ पे केंद्रीय सूचना आयोग की दोस्तों, केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना हुई थी 12 अक्टूबर 2005 को। कब हुई थी? 12 अक्टूबर 2005 में केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना की गई थी। वर्तमान में सीआईसी यानी chief information commissioner R K Mathur है, राधाकृष्ण माथुर। ठीक, आर के माथुर वर्तमान में केंद्रीय सूचना आयोग के सीआईसी हैं। ठीक है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। तो बीसीसीआई के बारे में आपको बता चुका हूँ। तो केंद्रीय सूचना आयोग द्वारा किस संस्था को आरटीआई अधिनियम के अंतर्गत लाया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए बीसीसीआई। अगर बात करें नीति आयोग की, तो नीति आयोग के बारे में कई बार बता चुका हूँ, एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ। नीति का फुल फॉर्म है national institution for transforming India. स्थापना हुई थी एक जनवरी 2015 को योजना आयोग के स्थान पर। वर्तमान में जो उपाध्यक्ष हैं वो हैं राजीव कुमार। इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी हैं। हालांकि आपको चीज़ें याद हो गई होगी, बिल्कुल रटा गया होगा, कंठस्थ हो गया होगा। और वर्तमान में सीईओ हैं नीति आयोग के, वो है अमिताभ कांत जी। ठीक है, और नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगढ़िया। ये भी पूछा जा सकता है, नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष अरविंद पनगढ़िया जी थे। वर्तमान में डॉक्टर राजीव कुमार। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है, एक्स्ट्रा फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, हॉकी इंडिया के अध्यक्ष रूप में किसे नामित किया गया है? तो हॉकी इंडिया के अध्यक्ष रूप में नामित किया गया है दोस्तों। करेक्ट आंसर आएगा इसका ऑप्शन बी मुश्ताक अहमद को। किसको? मुश्ताक अहमद को। आपको बता दें मुश्ताक, मोहम्मद मुश्ताक अहमद को हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष रूप में नामित किया गया है। अहमद वर्तमान में महासचिव के पद पर कार्यरत हैं और वह निर्विवाद निर्वाचित होने के बाद अध्यक्ष राजेंद्र सिंह की जगह लेंगे। किसका जगह लेंगे? राजेंद्र सिंह की। हॉकी इंडिया एक शासी निकाय जिसे भारत में दोनों पुरुषों, महिला और पुरुष का हॉकी के लिए सभी गतिविधियों का संचालन करने का एक विशेष अधिकार है। तो हॉकी इंडिया के अध्यक्ष रूप में किसे नामित किया गया है? मुश्ताक अहमद को। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, युवा ओलंपिक खेलों के लिए भारतीय टीम के ध्वजवाहक के रूप में किसे नामित किया गया है? इसका करेक्ट आंसर आएगा option B, option D Manu Bhaker को। ठीक है, आपको बता दें ब्यूनस आयर्स में तीसरे युवा ओलंपिक खेलों के लिए 16 वर्षीय शूटिंग स्टार मनु भाकर को भारतीय टीम के ध्वजवाहक के रूप में नामित किया गया है। छियालीस एथलीटों सहित अड़सठ सदस्यों का एक दल अर्जेंटीना के लिए 6 से 18 अक्टूबर तक खेलों में भाग लेने के लिए प्रस्थान किया है। आपको बता दें भाकर ने ग्वादाहलारा विश्व कप के साथ साथ राष्ट्रमंडल खेलों में 10 मीटर एयर पिस्टल में स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल जीता था। तो युवा ओलंपिक के लिए भारतीय टीम के ध्वजवाहक के रूप में किसे नामित किया गया है? करेक्ट आंसर आएगा इसका ऑप्शन डी मनु भाकर को। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था, निम्नलिखित खिलाड़ियों में से किसे ट्राइब्स इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है इसका मैरी काम को नियुक्त किया गया है। ऑप्शन सी राइट था, लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और डिटेल में भी लिखा था क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार अठारह में भारत कौन से स्थान पर है? आपको इसमें भारत की रैंकिंग बतानी है, यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं। यदि आप रेगुलर वीडियोस देखते हो तो आपको आंसर पक्का पता होगा, तो यदि पता तो प्लीज़ कमेंट जरूर किया करिए। कल अच्छा रिस्पॉन्स था, लगभग 2000 स्टूडेंट ने कमेंट किया था। आज अब करेंगे लगभग 2500 स्टूडेंट कमेंट। ठीक है, सभी लोग कमेंट जरूर करेंगे, साथ ही साथ वीडियो लाइक जरूर किया करिए। याद रखिएगा टारगेट है 15,000 लाइक्स का, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। ऑल द बेस्ट. जय हिंद, जय भारत।